नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
M I A three.
पर डस्ट इशू को फिक्स कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको डस्ट का प्रॉब्लम आ जाते है आपके स्पीकर में, ठीक है, तो उसको फिक्स करने का तरीका दोस्तों यहाँ पे हमें मिल जाते हैं। तो दोस्तों वो कौन सा तरीका है, कैसे करके आप डस्ट इशू को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही चीज़ शो करके बताने वाला हूँ, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपकी जो डिवाइस है उसमें काफ़ी बढ़िया एक फीचर दिया हुआ है जिसके थ्रू आप पूरा डस्ट इशू को ही फिक्स कर सकते हैं आपके डिवाइस से, ठीक है। तो वो क्या सेटिंग है, कहाँ से आपको करना है, चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो पर। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा, अगर डस्ट का इशू है तो दोस्तों जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके स्क्रॉल डाउन करें, आपका एडिशनल सेटिंग आप ओपन कर लीजिए। उसके बाद जाइए इस क्लियर स्पीकर पर। क्लियर स्पीकर पर जाके दोस्तों आप जो है यहाँ पर इस बटन को ऑन कर दीजिए, ठीक है। जैसे आप इस बटन को ऑन करोगे तो दोस्तों 30 सेकेंड के लिए आपका जो डिवाइस है उसमें एक नॉइस आपको सुनाई देगा, ठीक है। तो फिलहाल तो अभी आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हेडफोन प्लग है तो आपको सुनाई नहीं देगा। तो 30 सेकंड के बाद ये जो बटन है वो अपने आप बंद हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर देखिएगा 30 सेकंड अभी लगभग हो जाएगा, ठीक है, बहुत देर नहीं लगेगा। तो 30 सेकंड के बाद आपका स्पीकर भी क्लियर हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपके एयर स्पीकर पे डस्ट आ गया है, आपके साउंड स्पीकर पे आ गया है, तो वो सब यहीं से क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 30 सेकंड हो गया और ये बंद। तो इस प्रकार से दोस्तों कुछ आप जो है अपने डस्ट के इशू को फिक्स कर सकते हैं अपनी डिवाइस से। लेकिन जब आप ये प्रोसेस कर रहा होता है आपका वॉल्यूम को आप फुल करके सेट करें, ठीक है, आपके वॉल्यूम को फुल करके सेट करें। और दोस्तों ईयरफोन जो है आप प्लग बिल्कुल भी मत कीजिए, आपके डिवाइस पे साउंड सुनाई देना चाहिए तभी ये चीज़ काम करेगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही, इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.